दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसे पांच बहुती कमाल के मोबाइल फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी करने वाले हैं जिसमें से मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग इस तरह का एक मैजिकल वीडियो बना सकते हो वो भी अपने फोन से एंड मैं आप लोग बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपनी वीडियो में एक बारिश वाला इफेक्ट ला सकते हो ते यार इसी तरह कि मैं आज आप लोग को बहुत सारे टिप्स औररेक्स देने वाला हूँ जल्दी से जाके वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना, बेना डाइमेश्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं. जुरू करते हैं सबसे पहले पोस और टिप्स की दरफ, अब सबसे पहले पोस में आप लोगो को फोटाग्रफी नि वीडियोग्रफी बताने वाला हूँ, हैं ट्रॉष्ट में ये वीडियोग्रफी बहुत जादा आप लोगो को पसंद आएगी, किस तरह से इसको शूट करन हैं, सबसे पहले तो आप लोगो एक फोन कवर ले लेना है, जो बारिश वेगरे में मिलता है, जिसे हमारा फोन प्रोटेक्ट रहता है पानी से, तो वो कवर के अंदर हमें अपने फोन को डाल देना है, एंड उसके बाद आप लोगो को एक स्प्रे भी ले लेना है, एंड वीडियो किस तरह से शूट करना है, सबसे पहले तो हमें थोड़ी सी उची जगे पर चला जाना है, मॉडल क्या करेगा, सिंपली जमीन पर कुछ इस तरीके से बैड याएगा, उसके बाद हमें अपने फोन को बिल्कुल इसी 90 डिग्री पर रखना है, रखने के बाद हमें वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करना है, स्टार्ट करने के बाद मॉबाइल के उपर हमें स्प्रे करते रहना है, जब तक वीडियो बनेगी तब तक हमें स्प्रे करते रहना है, और स्प्रे करते वक्त एक बात का ध्यान रखना कि पानी आपके फोन में ना चला जा बढ़ते हैंगे इस दूसरे पोज और टिप्स की दराओ अब जो दूसरा पोज है ये मैंने पूल साइड शूट किया है बट यहाँ पर भी नदी या फिर इस तरह का पानी होता हो वहाँ पर आप लोग ये इसली शूट कर सकते हो किस तरह से करना है यहाँ पर भी आप लोग को एक फोन पाउच ले लेना है waterproof वाला वो फोन पाउच के अंदर हमें अपने फोन को डाल देना है उसके बाद जो model रहेगा वो सिंपली अपना आधा फेस पूल के अंदर डालते वे पोस देगा और यह फोटो को भी हमें mobile को उल्टा करते हुए क्लिक करना है अब जैसे पूल के अंदर हम लोग अपने फोन को डालेंगे तो हमारे फोन का टच प्रॉपर काम नहीं करेगा तो फोटो क्लिक करने के लिए आप लोग वालूम बटन से फोटो को क्लिक कर सकते हो तो फोटो को कर लेते हैं क्लिक सुपब यार फोटो बहुती क्रेट्व एंड बहुती अमेजिंग लग रही है यह फोटो क्लिक करने के बाद आप लोग को 180 डिग्रे में रोटेट कर लेना है बढ़ते हैं कि इस तीसरे पोज और टिप्स के दरफ पहले हम लोग देख लेते हैं कि किस तरह से इसको शूट करना है शूट करने के लिए आप लोग अपने फोन को जमीन पर रख देना है कुछ इस तरीके से अगर जरस अभी फोन हिल गया तो आप लोग का वीडियो प्रॉपर नहीं बन पाएगा तो ये चीज़ का ध्यान रखना वीडियो किस तरह से रिकॉर्ड करना है सिंप्ली मॉडिल कुछ इस तरीके से चलते वे आएगा और लेफ्ट की तरफ चलांग मारेगा चलांग मारने के बाद कार की तरफ दोड़ते वे कार के अंदर जाकर बैड याएगा बहुत असान तरीका है वीडियो रिकॉर्ड करने का तो 15 ये 20 सेकंड का वीडियो रिकॉर्ड कर लेना है रिकॉर्ड करने के बाद एडिट किस तरह से करना है वो चीज़ थोड़ा सा ध्यान से देखना Edit करने के लिए सबसे पहले आप लोग अपनी वीडियो को Open करना है जो शुरू का पार्ट था उसको हमें screenshot ले लेना है screenshot लेने के बाद ये photo में जो car थी उस car का हमें PNG बना लेना है PNG बनाने के बाद अपने phone में आप लोग को Vita app उपन कर लेना है जो PNG हम लोग ने बना रखी थी उसको हमें add कर लेना है फिर उस PNG को proper frame पर ले आना है जो 9 by section का ratio होता है frame पर लाने के बाद जहां पर model ने चलांग लगाई थी वहां तक हमें इस layer को ले जाना है बस इसके लावा आप लोग को कुछ भी नहीं करना आप लोग की वीडियो एडिट हो जाएगी आप लोग चाहे तो डेसरा effect और filter भी यूज़ कर सकते हो बस इतना सा एडिट करने के बाद आप लोग की वीडियो इस तरह से देखने को मिलेगी बढ़ते हैंगे इस चोथे पोज और टिप्स के दरफ अब चोथे पोज में मैंने आप लोग के लिए फोटाग्रफी करी है किस तरह से शूट करना है आप लोग को सबसे पहले एक तार ले लेना है वो तार को राउंड राउंड करते हुए कुछ इस तरीके से शेप में बना देना है बिल्कुल इसी तरीके से शेप में बनाना है जैसे एक टॉर्नेडो का शेप होता है उसके बाद वो तार के उपर हमें धेर सरा कॉटन चिपका देना है अब tornado बनाने के बाद उसको क्या करेंगे हमें जमीन में कुछ इस तरीके से लगा देना है model क्या करेगा थोड़ा सा दूर चला जाएगा and कुछ इस तरीके से shocking reaction देते वे pose देगा so guys photo को कर लेते हैं click superb यार photo बहुत ही cool and बहुत ही amazing लग रही है आप लोगों कैसी लग रही फोटो मुझे comment करके बताओ बढ़ते हैंगे इस पांचवे pose and tips की तरफ अब पांचवे pose में आप लोगों को एक book की जरौत पड़ेगी तो किस तरह से ये photo को click करना है simply वो book को हमें जमीन पर रखना है and book को आधा open करते हुए रखना है बिल्कुल इस तरीके से model क्या करेगा थोड़ा सा दूर चला जाएगा and कुछ इस तरीके से pose देगा जैसे अपने हाथ से कोई चीज को पकड़ रहो and ये photo को हमें low angle से click करना है यानि mobile को उल्टा करते हुए so guys photo को कर लेते हैं click बहुती बड़ी है यार photo बहुती amazing and बहुती cool लग रही है and guess अगर आप लोग को color correction के बारे में जानना हो तो आप लोग मेरा preset डाउनलोड कर सकते हो मेरी website पर जाकर link में description में दे दूँँगा free of cost है कोई भी पैसा नहीं लगेगा so यार ये थे आज के तीन mobile photography and दो videography tips इन पांचों में से आपका favorite pose and tips कौन सा था मुझे अभी आप लोग comment करके बताओ and अगर आप लोग चैनल पर नए आए हो तो मेरी पिछली वीडियोस को भी एक बार जाकर जरूर से देखना पसंद आया तो चैनल को subscribe करके बैल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर देना मैं मिलूँगा आपसे ऐसी किसी नई धमाकिदार वीडियो के साथ तब तक के लिए बबाई